हेलो दोस्तों, hello and welcome to the channel. कैसे हैं आप लोग? आज अंदर से एक आवाज़ आई। आज का जो वीडियो है, क्यों आपके डिवाइन मैस्कुलिन ना खुल के आपको अपनाते हैं, ना ही आपको अपनी ज़िंदगी से जाने देते हैं। कहने का मतलब वो आपको लटका के क्यों रखना चाहते हैं, वो क्यों चाहते हैं कि आप उनकी ज़िंदगी में भी रहो, लेकिन वो क्यों चाहते हैं कि उनको कोई ज़िम्मेदारी भी ना लेनी पड़े, उनको कुछ भी ना करना पड़े इस कनेक्शन के लिए, बट स्टिल आप उनकी लाइफ में बने रहो। तो कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जाती है। बड़ा घबराती हैं डिवाइन फेमिनाइंस कि इस पर्सन के अंदर चल क्या रहा है, क्या क्यों नहीं पता लग पाता। तो आज का जो मेरा वीडियो है वो एक डिवाइन फेमिनाइन और एक डिवाइन मैस्कुलिन के बीच का डायलॉग है, ठीक है। It's an experiment, मैं करके देख रही हूँ, देखिएगा आपको कैसा लगता है। मेरे अंदर से आवाज़ आई स्ट्रेट कि मुझे ये वीडियो बनाना चाहिए, ठीक है। कह के बातें समझाती हूँ हमेशा, लेकिन आज दोनों के मुँह से कहलवा रही हूँ जो भी बातें हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। डिवाइन फेमिनाइन, मैं जा रही हूँ, मुझे पता है तुम्हारी लाइफ में जो लोग हैं वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, तुम्हें कुछ चीज़ें हैं, तुम्हारी कुछ ड्यूटीज़ हैं, वो तुम्हें करनी है, इसलिए मुझे जाना ही होगा। मैं जा रही हूँ, मेरे अपने भी काफ़ी काम हैं जो मुझे करने हैं, मेरी अपनी बहुत सारी ड्यूटीज़ हैं जो मुझे करनी है, मुझे जाना ही होगा। डिवाइन मैस्कुलिन, प्लीज़ मत जाओ। क्यों जा रही हो? नहीं मत जाओ, प्लीज़ रुक जाओ, मेरे लिए रुक जाओ, वापस आ जाओ। ये कंडीशन तब की है जब डिवाइन फेमिनाइन हर बार मूव ऑन करने की कोशिश करती है, अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश करती है, let go करने की कोशिश करती है। प्लीज़ मुझे छोड़ के मत जाओ, मैं कैसे रहूँगा तुम खुद बताओ। डिवाइन फेमिनाइन, पर तुम्हारी ज़िंदगी में तो लोग हैं, तुम रह सकते हो, तुम्हारे पास प्यार करने वाले लोग हैं। तुमने खुद मुझे बताया कि तुम्हारे पास प्यार करने वाला पार्टनर है, तुम्हारे पास ज़िंदगी में सब कुछ है, तुम्हें मेरी कोई ज़रूरत नहीं है। मुझे नहीं लगता, मुझे नहीं पता कि मैं तुम्हारी लाइफ में कहाँ स्टैंड करती हूँ। कुछ चीज़ें हैं जिनके जवाब मुझे भी चाहिए होते हैं। जब हम कहते हैं कि हम एक रिलेशनशिप में हैं तो मुझे भी मेरे जवाब चाहिए होते हैं। किसी से तुम्हें शादी करनी है, किसी से तुम प्यार करते हो, किसी के लिए तुम्हें अपनी जिम्मेदारियां लेनी है, ठीक है, लेकिन मेरे लिए, मेरे लिए क्या, मैं कहाँ हूँ?
मुझे प्लीज़ जाने दो। टाइम आ गया है कि मैं भी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ूँ। मैं खुद देखती हूँ कि तुम हर जगह अपनी अच्छा परफॉर्म कर रहे हो सब कुछ। मुझे नहीं लगता कि तुम्हें मेरी कोई ज़रूरत है। डिवाइन मैस्कुलिन, मैं लास्ट टाइम तुम्हें कह रहा हूँ, प्लीज़ मत जाओ, तुम्हारी बहुत ज़रूरत है, बहुत। तुम मेरी लाइफ में हो, इम्पोर्टेंट हो, प्लीज़ रुक जाओ, तुम मेरी लाइफ में इम्पोर्टेंट हो। डिवाइन फेमिनाइन, बट मुझे दिखता नहीं ना कहाँ इम्पोर्टेंट हो, क्या इम्पोर्टेंस है मेरी, मुझे नहीं दिखता वो। Please sorry to say but मुझे नहीं दिखता। कैसे रुकूं, किस उम्मीद पे रुकूं, कुछ तो होना चाहिए। मैं क्यों रुकूं? तुम समझने को तैयार नहीं हो, तुम्हारे पास अपने लोग हैं, तुम्हारे पास टाइम नहीं है मुझसे बात करने के लिए। तुम जब मन करता है तब आते हो, जब मन करता है तब जाते हो। क्या है मेरे पास, क्यों रोक के रखना चाहते हो मुझे अपनी लाइफ में जब तुम्हारे पास लोग हैं तुम्हें संभालने के लिए? डिवाइन मैस्कुलिन, मैं फिर तुम्हें कह रहा हूँ प्लीज़ मत जाओ, प्लीज़ मुझे छोड़ के मत जाओ। तुम्हारी बहुत बड़ी भूमिका है मेरी लाइफ में, तुम्हारी बहुत बड़ी जगह है मेरी लाइफ में। जब मेरा वही प्यार मुझे फटके लगाता है, मुझे तुम्हारे पास आना होता है। जब फैमिली मुझे ठोकरें लगाती है, जब फैमिली कार्मिक्स मुझे लथाड़ते हैं बुरी तरह, मेरा फ़ायदा उठाते हैं, मुझे तब तब जब जब मैं टूटता हूँ मुझे तुम्हारी ज़रूरत पड़ती है। जब मैं तुम्हारे पास आता हूँ मुझे फील होता है तुम कितनी पायस हो, मुझे तुम्हारी एनर्जी की बहुत ज़रूरत पड़ती है। जिसे मैं अपना प्यार कहता हूँ, जब जब वो मुझसे लड़ाई करती है मुझे तुम्हारे कंधे की ज़रूरत पड़ती है, मुझे तुम्हारी सिंपैथी चाहिए होती है, मुझे तुमसे मुझे तुमसे बात करनी होती है, मुझे तुमसे शेयर करना होता है, मुझे तुम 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 वो जो एनर्जी फिर मुझे देती हो, मुझे बहुत अच्छा लगता है उस वक्त। मैं खड़ा हो जाता हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि मैं मतलब मैं बिखर गया था, लेकिन तुम जो हो, तुम ही हो जो मुझे समेट लेती हो हर बार, तुम ही हो जो मुझे उठाती हो, मुझे तुम तुम ही हो जो मुझे कुछ बनाती हो। मुझे मुझे क्लियर फील होता है। प्लीज़ मेरी लाइफ से मत जाओ, तुम्हारी बहुत इंपॉर्टेंस है। जब मैं उसके पास वापस जाता हूँ, जब जब हम कुछ दिन ठीक से रहते हैं, सब सब कुछ ठीक चल रहा होता है, फिर वो अचानक से मुझसे लड़ाई करना स्टार्ट कर देती है। बिलीव मी, उस टाइम मुझे तुम्हारी बड़ी याद आती है। पता नहीं क्यों मुझे तुम्हारे साथ फील होता है, बड़ी एक इंटेंस एनर्जी फील होती है, मुझे तुम्हारे साथ एक होना है।
इसलिए तुम्हारी ज़रूरत है, प्लीज़ मत जाओ। क्या हुआ अगर मैं उससे शादी करूँगा? मैं उससे मैं उससे प्यार करता हूँ, मैं उससे शादी करूँगा। लेकिन जब जब मुझे रोने का दिल करेगा, मैं तुम्हारे पास ही तो आऊँगा। जब जब मुझे ठोकरें लगेगी, मुझे तुम्हारे पास ही तो आना है। तुम ही मेरे साथ ऐसा करोगी तो कैसे चलेगा? प्लीज़ मुझे छोड़ो मत। तुम्हारी एनर्जी की तो मुझे बहुत ज़रूरत है। जब मेरे काम में लॉस होता है, जब मुझे बॉस फटकार लगाता है, जब मुझे मेरी जॉब जाने वाली होती है, जब मैं हर तरफ से ड्रेन हो जाता हूँ, बुरी तरह से फंस जाता हूँ, तुम ही तो हो जो मुझे निकालती हो अपनी एनर्जी दे के। तुम ही तो हो। तुम्हारे पास नहीं आऊँगा तो कहाँ जाऊँगा? भले ही मैं शादी उससे कर लूँगा। मैं मानता हूँ कि मैं प्यार उससे करता हूँ, हमेशा से मैंने उसी से प्यार किया है, लेकिन जब जब मैं टूटूँगा मुझे तुम्हारी ज़रूरत पड़ेगी। जब जब सब तरफ से मुझे ठोकरें लगेंगी, मुझे तुम्हारी ही ज़रूरत पड़ेगी। तुम ही मुझे संभालोगी, तुम ही मुझे अपनी एनर्जी दोगी। बिलीव मी, मैं कभी किसी और से एनर्जी ले ही नहीं सकता। मुझे एनर्जी अगर कोई दे सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ तुम ही हो। तुम्हारे पास आके मुझे ऐसा फील होता है जैसे मैं जी उठा। भले ही मैं उससे प्यार करूं, भले ही मैं उसको चाहूं, लेकिन तुम्हारे जैसी पवित्र एनर्जी की मुझे अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़रूरत है। तुम तुम जो ये इतना हार्ड वर्क करती हो, ये किसके लिए करती हो? मेरे लिए ही तो करती हो। किसके लिए करती हो इतना हार्ड वर्क? मैं ही तो तुम्हारा प्यार हूँ। तुमने खुद मुझे इतनी इंपॉर्टेंस दे के रखी है अपनी ज़िंदगी में, और आज तुम कह रही हो कि तुम मुझे छोड़ दोगी। जब जब वो मुझे बिल्कुल घटिया फील कराएगी, जब जब वो मुझे फटके लगाएगी, मुझे तुम्हारे पास ही तो आना है। तुम ही तो हो जो मुझे इम्पोर्टेंट फील कराओगी, तुम ही तो हो जो मुझे सर पे बैठाओगी, तुम ही तो हो जो मैं लास्ट टाइम, तुम ही हो, बस तुम ही में है वो क्षमता, तुम ही में है वो एबिलिटी कि लास्ट टाइम मैं तुम्हारे साथ कितना भी मिसबिहेव करके गया था, कितना भी बुरा करके गया था, कितना भी बुरा बर्ताव मैंने किया था, बट फिर भी जब जब मैं आता हूँ तुम ही तो मुझे अपनाती हो, तुम मुझे हंस के अपना लेती हो। तुम्हारे जैसा कोई कैसे हो सकता है? प्लीज़ मुझे छोड़ के मत जाओ, सोचना भी मत मुझे छोड़ के जाने का। मैं कैसे रह पाऊँगा? मुझे बहुत बुरा फील होता है जब मुझे कोई नहीं मिलता, तब तब सिर्फ और सिर्फ मुझे तुम्हारी याद आती है।
दो तीन महीने छः महीने में कहीं भी रहूँ, कहीं पे भी रहूँ, किसी के भी साथ रहूँ, लेकिन कभी तुमने ये सोच के देखा है जब जब मुझ पे बुरा टाइम आता है मुझे तुम्हारी ही तो याद आती है, जब जब मुझे एनर्जी की ज़रूरत होती है मुझे सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी याद आती है। और तुम्हें भी पता है कि चाहे छः महीने बीत जाएँ, चाहे साल बीत जाए, चाहे तीन महीने बीत जाए, मैं हमेशा तुम्हारे पास वापस लौट के आता हूँ ना, आता हूँ ना मैं। क्या तुम मेरा इतना सा इंतज़ार नहीं करती हो? इतना सा इंतज़ार नहीं करोगी? क्या हो गया अगर मैं अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने जाता हूँ? क्या हो गया अगर मैं जिसको प्यार करता हूँ उसके साथ टाइम स्पेंड करता हूँ? आता हूँ ना मैं दो चार महीने छः महीने में, कभी कभी साल भर में तुम्हारी सुध लेता हूँ। बिलीव मी, जब जब मैं ड्रेन होऊंगा, जब जब मुझे बुरा फील होगा, जब जब मेरे साथ बुरा होगा, जब जब मेरे को नुकसान होगा, बिलीव मी बिलीव मी, मैं तुम्हारे पास ही आऊँगा, कहीं नहीं जा सकता मैं। मुझे तुम्हारी एनर्जी की बहुत ज़रूरत होती है। तुम ही हो जो मुझे इम्पोर्टेंट फील कराती हो और कोई मुझे वैसा फील नहीं करा सकता जैसा तुम कराती हो, इसलिए मुझे तुम्हारे पास आना होता है। मेरा यकीन करो, साल छः महीने में आऊँगा, पर आऊँगा ज़रूर, एक राउंड तो लगा के जाऊँगा। डिवाइन फेमिनाइंस, अब आप खुद सोचिए आप अपने आप के साथ क्या कर रही हैं। Thank you for watching, thank you so much, bye.